नमस्ते दोस्तों, welcome back to your own channel Trade Target. जी हाँ दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए सबसे पहले शुरू करते हैं जिस चीज़ के लिए आप ये वीडियो देख रहे हैं। I am sure काफ़ी सारे लोग अभी तक अपना स्टेटस चेक कर चुके होंगे कि मुझे Burger King का Allotment मिला या फिर नहीं, या फिर आप में से कई लोग कितने यूट्यूब पे कई सारे वीडियो भी देख चुके होंगे, लेकिन अभी तक I am sure अभी तक बहुत सारे डाउट आपके क्लियर हुए नहीं होंगे। चलिए बात करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए सीधा आपके सवाल पे कि Burger King का I P O से रिलेटेड जितने भी आपकी क्वेरी हैं सॉल्व करते हैं। जी हाँ दोस्तों, Burger King का I P O का जिसका Allotment स्टेटस अपडेट हो चुका है और आप चाहें तो इसका आप चाहें तो अपना स्टेटस चेक करते हैं लिंक इन टाइम के टाइम के साइट पर। जैसे ही इसका अपडेट आया मैंने सबसे पहले Telegram पे इसका अपडेट कर दिया था और वहाँ पे लिंक भी शेयर कर शेयर कर दिया था। अगर आप अभी तक ओपन फॉर ऑल Telegram का पार्ट नहीं बने हैं तो आप चाहें, अगर आपको लगे यूज़फुल तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप उसका पार्ट बन सकते हैं। चलिए अब शुरू करते हैं क्विक डिटेल इसके बारे में, Burger King के बारे में। जैसे कि आप सभी जानते हैं Burger King का I P O दो दो सेकेंड दिसंबर को आया था और उसकी क्लोज डेट हुई थी चार दिसंबर को, और उसका Allotment अकॉर्डिंग टू डेट जो इसका टाइम टेबल इन्होंने बनाया है कल शाम से आ जाना चाहिए था, बट कल शाम किसी वजह से कोई दिक्कत हो गई है, कभी कभी ऐसा हो जाता है, जनरली से ऐसा Allotment में होता नहीं है, बट आज हुआ है, तो इसलिए आज बारह एक दो बजे के अराउंड इसका Allotment आया था। अब बात करते हैं जिन लोगों को मिल चुका है उन लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन, एंड जिन लोगों को नहीं मिला है निराश होने की कोई बात नहीं है। अभी बहुत सारे और भी I P Os आने वाले हैं और मैं रेगुलर बेस पे आपको उनके अपडेट करता रहूँगा। अब बात करते हैं जिन लोगों को नहीं मिला है कि सबसे पहला सवाल, अब मेरा रिफंड कब तक मिलेगा? घबराइए मत, आपका रिफंड आज से ही आना शुरू हो चुका है। मैंने अपने खुद अपने फैमिली मेम्बर से पांच लोगों के नाम से मैंने अप्लाई किया था, पांच में से मुझे एक एक Allotment मिला है और बाकी मुझे रिफंड आना शुरू ही हो गए। एक का तो मुझे आ भी चुका है, तो I am sure बाकी भी कल तक आ चुके होंगे। तो आप जिन लोगों को अभी तक Allotment नहीं मिला है और पेमेंट रिफंड नहीं हुई है तो घबराने की कोई बात है नहीं, और जिन लोगों को मिल चुका है तो आपको ग्यारह तक, यानी कि ग्यारह को आपके डीमैट अकाउंट में, या फिर कैसे, या अगर ग्यारह को किसी तरह नहीं भी आता है तो चौदह से पहले ही आपके डीमैट अकाउंट में पूरे शेयर आ चुके होंगे और चौदह को दस बजे मॉर्निंग में इसकी लिस्टिंग हो चुकी होगी। सो I am sure आप लोगों को थोड़ी सी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी, वो भी आसान भाषा में। अब बात करते हैं नॉर्मल इसके कि जब इसका सब्सक्रिप्शन हुआ कि किस कोटे से कितना हुआ, क्यू आई बी कोटे से हुआ था छियासी परसेंट, अस्सी I am sorry छियासी गुना, एंड एन आई ए कोटे से हुआ है तीन सौ चौवन, एंड are आई यानी रिटेल कोटे से, यानी आप और हम कोटे से हुआ था अड़सठ परसेंट। तो टोटल इसका सब्सक्राइब हुआ था I P O एक सौ छप्पन, जो कि काफ़ी अच्छा नंबर है। अब बात करते हैं इसके प्रमोटर की होल्डिंग के बारे में। अभी तक जो अभी जब लिस्ट हुई नहीं थी ये कंपनी, तब तक प्रमोटर के पास थे निन्यानवे परसेंट, क्लोज टू हंड्रेड। जैसे कि अभी तक लिस्ट हुई नहीं थी तो पूरे शेयर प्रमोटर के पास थे। अब जब कंपनी लिस्ट हो चुकी है तो अब उसके बाद बचते हैं साठ परसेंट, जो कि अभी भी एक काफ़ी अच्छा नंबर है। पचास परसेंट फिफ्टी परसेंट से ऊपर मैं इसको काफ़ी अच्छा मानता हूँ। जिस भी शेयर में प्रमोटर के पास होल्डिंग फिफ्टी से अबव हो, that is very good. अब बात करते हैं इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की, कि लिस्टिंग की क्या एक्सपेक्टेशन है। अगर मैं मैं बताऊं तो मेरी पर्सनल पर्सनल मानो तो I P O आया था अराउंड फिफ्टी नाइन टू सिक्सटी के प्राइस में, लेकिन मुझे लगता है अगर आपको यह लिस्टिंग थ्री डिजिट में भी दिख जाए तो मुझे हैरानी बिल्कुल नहीं होगी। अभी इसका ग्रे मार्केट में प्रीमियम चल रहा है अराउंड सिक्सटी परसेंट के आसपास, बट फिर भी सिक्सटी टू सेवेंटी के बीच में मेरी ऐसी एक्सपेक्टेशन है। और मैंने इस चीज़ के मैंने सिर्फ लिस्टिंग गेन के लिए ही इसमें अप्लाई किया था। जैसे ही मुझे जैसे ही लिस्टिंग होगी वो सबसे पहला आदमी मैं होऊंगा जो एग्जिट मारूंगा, क्योंकि मेरे रूल्स are rules. मैंने आपका पर्पस क्लियर होना चाहिए कि आपने किस चीज़ के लिए था, किस चीज़ के लिए इसमें अप्लाई किया था। अगर आपका लॉन्ग टर्म होराइजन है तो आपको you don't need to exit. अगर आपका आपका होराइजन भी मेरी तरह है या फिर आपका पर्पस भी ये था कि लिस्टिंग गेन मिले और आप सीधा एग्जिट, उसके बाद फिर मैं देखूंगा कि कंपनी का परफॉर्मेंस कैसे होती है, क्वार्टरली रिजल्ट कैसे आते हैं, then उसके बाद मैं सोचूंगा नेक्स्ट टाइम कि इसमें आप अब अप्लाई करना है या फिर शेयर खरीदना है या नहीं करना। तब तक मैं इसको सिर्फ वॉच लिस्ट में लगा के आराम से देखूंगा। अब बात करते हैं, हो I am sure अभी तक कि आपकी क्वेरी क्लियर हो क्लियर हो गई होंगी। अगर अभी भी आपको Burger King से रिलेटेड कोई भी क्वेरी या फिर शिकायत या फिर कोई भी आपका सजेशन है, please let me in the in the comment. अब बात करते हैं दूसरी सबसे बड़ी न्यूज़ आज की, I R C T C. जी हाँ दोस्तों, आपकी और हमारी सबसे फेवरेट कंपनी I R C T C, जो एक बेहतरीन बुल रन, एक बेहतरीन प्रॉफिट अभी तक दे चुकी है डिस्पाइट डिस्पाइट this fall. लेकिन जैसे ही आपने न्यूज़ पढ़ी ना O F S, ये O F S O F S के चक्कर में काफ़ी सारे लोग, अगर I am sure आप लोग आप नहीं होंगे ऐसा, आप नहीं फंसे होंगे, काफ़ी सारे लोग ऊपर के लेवल पर फंस चुके हैं। क्योंकि कुछ ही दिन पहले, तीन या चार दिन पहले शेयर ट्रेवल कर रहा था अराउंड तेरह सौ के में, और तीन दिन के अंदर जैसे ही बिल्कुल O F S के पास के डेट आई, शेयर को भगा दिया गया और शेयर ने टच किया अट्ठारह सौ का लेवल। आप समझ सकते हैं कि तीन से चार दिन के अंदर शेयर ने ऑलमोस्ट बाईस से बीस परसेंट से बाईस तक का रिटर्न दिया। अब बताइए, अगर एग्जैक्ट बताऊं तो बाईस परसेंट का रिटर्न दिया। अब आप बताइए क्या है ये, O F S है या फिर ऑपरेटर का गेम है? अब मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ जो आपको I am I am very sure, अगर जो लोग जानते हैं वो तो बहुत अच्छी बात है, आप मुझे बता देना अगर मैं कुछ गलत बोल रहा हूँ। और जो लोग नहीं जानते हैं तो उन लोगों के लिए एक चीज़ बता दूँ, O F S एक ऐसी चीज़ होती है जो ऑफर फॉर सेल, जब प्रमोटर अपनी प्रमोटर अपनी होल्डिंग मार्केट में शेयर करना चाहते हैं, सेल करना चाहते हैं, वो भी एक डिस्काउंटेड प्राइस पर। अब डिस्काउंटेड प्राइस ये होता है कि जैसे कि आर बी आई की पॉलिसी है पचहत्तर परसेंट से ऊपर कोई भी कम कोई भी प्रमोटर अपने पास शेयर नहीं रख सकता है, तो उसको किसी भी हाल में पचहत्तर लाना ही पड़ता है। तो अभी तक आप जानते हो पचासी परसेंट I R C T C की होल्डिंग पूरी गवर्नमेंट के पास है। अब वो धीरे धीरे पहली बार पंद्रह किया था पिछले साल जब I P O का टाइम आया था, पंद्रह परसेंट शेयर होल्डिंग अपनी सेल की थी, अभी और कर रहे हैं। तो धीरे धीरे इसको एज पर सेबी के आर बी आई के गाइडलाइन के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं। तो अब O F S की एक स्ट्रेटेजी बताता हूँ, आपको ध्यान होगा तीन चार दिन ये पहले इसके चार्ट देखते हैं उसके बाद बताते हैं। अब मैं आपको जूम करके बताता हूँ, ये देखिए यहाँ पर तीन चार दिन पहले शेयर, अब मैं आपको बताता हूँ, कुछ दिनों पहले शेयर यहाँ पे तेरह सौ के अपने लेवल पे था यहाँ पर, और उसके बाद जैसे ही O F S के O F S के न्यूज़ क्लोज पास आई, उसके बाद शेयर में एक बम्पर बम्पर पंप किया गया और आप देख सकते हैं किस तरह का एक मूव दिखाया गया, बिल्कुल one sided move, one sided move. और आप जानते हैं जब भी किसी भी शेयर में या किसी भी टाइम फ्रेम पर वन साइडेड मूव आता है तो बहुत देर तक सस्टेन कर नहीं पाता है। और आप आज आप उसको आज आपको दिखाई देगा ये बूम, यानी कि एक हैवी सेलिंग। यही होता है जब भी जब भी O F S आता है तो या तो हमको O F S से पहले ही, जब एक अगर आपका टाइम आप ट्रेडिंग करना कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं, तो जब प्राइस पंप हो रहा हो तभी आप पोजीशन ले लें और O F S से पहले ही एग्जिट हो जाएं, या फिर आप सेफ इन्वेस्टर हैं तो O F S को आने दीजिए, उसके बाद एंट्री करिए। क्या हो गया, क्या हो जाएगा अगर दस दस पचास रुपया पच्चीस रुपया हम अगर महंगा भी ले लेंगे, कम से कम कंफर्मेशन के साथ लेंगे तो हमारे लिए भी अच्छी बात है और हमारे ये लॉस होने के रिस्क रिस्क हमारा काफ़ी कम हो जाता है। ऑल्दो मैंने इससे पहले इसमें, जबकि मेरे काफ़ी टाइम से रडार पे है, लेकिन मैंने इसमें पोजीशन बनाई नहीं। अब जाके मैं सोचूंगा कि किस लेवल पे है। मैंने O F S में अप्लाई नहीं किया, बट मैं मैं सोच रहा हूँ कि इस मार्केट लेवल पे एक बार मार्केट प्राइस पे आ जाए तो मार्केट से ही इसको उठा लूँगा। तो ये स्ट्रैटेजी आपको हमेशा ध्यान रखनी भी, जब भी किसी भी शेयर का O F S आता है तो उससे पहले प्राइस को भगा दिया जाता है, ताकि जब डिस्काउंटेड रेट आए तो ऑलरेडी कंपनी अच्छे कंपनी का शेयर ऊपर के दाम पे हो, यानी कंपनी का शेयर काफ़ी ज़्यादा फॉल ना हो, और इसी में रिटेलर फंस जाते हैं। प्लीज़ आपने आपने I R C T C किस लेवल पे ख़रीदा है, आप प्लीज़ बताइए इस कमेंट सेक्शन में।
I am sure आप में से काफ़ी लोग अच्छे, आप लोगों ने पहले ही बाई किया हो या फिर अब बाई करने की सोच रहे हैं, या फिर आप अभी भी कंपनी के कंपनी के फंडामेंटल पे डाउट कर रहे हैं या फिर कंपनी के फंडामेंटल पे आपको जानना चाहते हैं, प्लीज़ let me know, मैं इसके डिटेल में वीडियो बना दूंगा। अभी बस इसी चीज़ के बारे में बात करनी थी। अब आपको एक और एग्जांपल देता हूँ कि O F S में होता क्या है। आपको याद होगा G M M Pfaudler, एक एक फिर से एक बेहतरीन कंपनी, I am sure आप सभी के रडार पे ही होगा, लेकिन इसमें भी कुछ ऐसा ही हुआ था जब इसका O F S आया था। ये देखिए, मैं दिखाता हूँ आपको। अब ये देखिए, यहाँ से इस इस जब शेयर यहाँ पे था तब न्यूज़ आई थी O F S के, और उसके बाद शेयर एक side one sided move share ने दिखाया। उस टाइम O F S की न्यूज़ थी, और जैसे ही O F S खत्म हुआ उसके बाद देखिए पूरा शेयर फिफ्टी परसेंट से ऊपर पूरा आपका capital wipe out wipe out कर चुका था। तो आप समझ रहे हैं कि किस तरह से एक गेम खेला जाता है और उस गेम में रिटेलर फंस जाते हैं। तो आपको आगे भी कई सारे अच्छी कंपनियों के भी O F S आएंगे, तो आपके सावधान रहना बहुत ज़रूरी है। या तो O F S से पहले निकल जाओ अगर आपका होराइजन शॉर्ट टर्म है, शॉर्ट टर्म है, या फिर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करते हैं तो बिल्कुल ऑपरेटर के साथ एंट्री करो, ऑपरेटर के साथ एग्जिट करो। अब आप अब आपका सवाल ये होगा कि पकड़ें कैसे ऑपरेटर को, तो इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा और I am very sure उसके बाद आप हमेशा ऑपरेटर के ही साथ काम करेंगे कि आपको पता चल जाएगा किस स्टॉक में कब ऑपरेटर एंट्री कर चुका है या फिर न, अभी नहीं एग्जिट कर चुका है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाऊं सो that आप ऑपरेटर के साथ ही आप भी पूरा अच्छा प्रॉफिट बनाएं, तो please let me know in the comment section. अगर आपके ज़्यादा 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 कमेंट आते हैं तभी उसको बनाने का फ़ायदा भी है, अदरवाइज़ अगर आप देखना ही नहीं चाहते तो फिर उस वीडियो को लाने का क्या फ़ायदा। तो please let me in the comment. अब बात करते हैं इसका, ये देखिए जैसे ही O F S खत्म हुआ शेयर ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा का करेक्शन दिखा चुका है अभी तक, और अभी तक कोई खास बड़ी रिकवरी है नहीं, अगर है नहीं। ये hal का खुल गया था, hal का चार्ट थर्ड एग्जाम्पल है। ये देखिए, ये थर्ड एग्जाम्पल जो मैंने आपको दिखाया है, ये थर्ड एग्जाम्पल है। एक अच्छी रिकवरी के बाद ऑलमोस्ट यहाँ पे एक भयंकर गिरावट जिसे कह सकते हैं आपका, अगर आप ऊपर के लेवल फंस तो अभी ऊपर के लेवल पर फंस गए हैं तो अभी तक आप रिकवर कर नहीं पाए। तो इस तरह से ऑपरेटर एक गेम खेलता है, तो उससे हमें सावधान रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो उसके लिए भी एक स्ट्रेटजी है कि कैसे पता करें कि ऑपरेटर की एंट्री हो चुकी है, ताकि अगर ऑपरेटर के साथ हम भी एक प्रॉफिट बना सकें और ऑपरेटर के साथ हम भी एग्जिट कर सकें।
यही हाल हुआ था जैसे मैं बात कर रहा था gmm में, ये देखिए gmm में भी यही हुआ था, एक अच्छा खासा बुल रन आया था पहले, one sided share one sided गया और उसके बाद देखो बिल्कुल फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा आप करेक्शन दिखाया। तो जनरली ऐसा करेक्शन आता नहीं है, तो ये इसी का यही है कि पहले उसको भगा दिया जाता है इतना ताकि अपना ऑपरेटर अपना प्रॉफिट बुक करके और बाकी लोग उसमें ऊपर फंस जाएं। तो इस तरह से हमें बिल्कुल जानना होता है कि ofs कितना इंपॉर्टेंट है और कैसे उसको प्ले किया जाता है। तो अगर आप लोग चाहते हैं तो जितने ज़्यादा कमेंट्स आएंगे तो मैं उसको डिटेल में वीडियो बनाने पूरी को एक अच्छे से आसान भाषा में बनाऊंगा, सो that आप लोग भी ऑपरेटर के साथ ही या फिर जैसे जब बिग प्लेयर कब एंट्री ले रहे हैं कब एग्जिट ले रहे हैं, आप उनके साथ वीडियो आप उनके साथ एंट्री और एग्जिट कर सकें और आप एक अच्छा मुनाफा कमा सकें। तो यही थे तीन एग्जाम्पल जैसे आपने देखा I R C T C में, gmm pfaudler में और तीसरा और तीसरी बात करूँगा hal में। तो अगर आपको वीडियो अभी तक पसंद आया ना तो प्लीज़ लाइक कीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक हमें नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करता है। और नहीं भी आया ना कोई बात नहीं, लेकिन डिसलाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक he और डिसलाइक ही हमें ये बताता है कि हम सही कर रहे हैं या फिर गलत कर रहे हैं। अब और या फिर आपको कुछ सुझाव है, कुछ शिकायत है तो प्लीज़ लिखिए, आप अपने कमेंट में लिखिए, बिल्कुल लिखिए, जो है सीधा लिखिए, कमेंट में लिखिए कि भाई ऐसा है, ये चीज़ पसंद नहीं आ रही है, इसको ठीक करो या दूसरा अच्छी तरह से बताओ, या फिर अच्छा लग रहा तो बताओ, सो that हम उसको अच्छा इंप्रूव कर सकें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज़ कर दीजिए। उससे होगा क्या, क्योंकि जैसे हम हम डेली रेगुलर बेस पे नए नए वीडियोस अलग अलग टॉपिक पे वीडियोस लाते रहते हैं। अगर ऐसा ना हो कि कल हम कोई अच्छा सा टॉपिक लेके आए, कुछ ऐसा शेयर की एनालिसिस करें और वो आपसे छूट जाए और आपकी नज़र में तब आए जब तक शेयर ऑलरेडी पाँच से दस परसेंट के रिटर्न दे चुका हो। जैसे कि अगर आपने अगर हमारा पुराना वीडियो नहीं देखा जिसमें हमने एम सी एक्स और विनती ऑर्गेनिक एनालिसिस की थी, और उसमें जिन लोगों ने भी वो वीडियो देखा उनको पहले ही दिन पहले ही दिन दोस्तों Vinati I am sorry M C X में पाँच परसेंट से ऊपर का रिटर्न रिटर्न का फ़ायदा हुआ। विनती ने आज भी कंसोलिडेट किया, आज जरा आज मार्केट ज़रा से डाउन थी, जैसे कि आप जानते हैं एक्सपायरी है, बट हाँ अभी भी उससे अभी भी शेयर काफ़ी अच्छा लगता है। मैंने नीचे के लेवल पे कुछ शेयर और ऐड किए हुए हैं तो, और बाकी उस वीडियो का लिंक मैं आई बटन पे दे दूंगा, आप चाहें तो उसको आप देख सकते हैं। अगर आपको लगे यूज़फुल तो चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और आपको लगे यूज़फुल तो Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के लिए thank you so much.